जब भी हम CPC यानी सिविल Procedure Code 1908 पढ़ते हैं तो ये हमें काफ़ी ज़्यादा ट्रिकी लगता है और सच बताऊं तो एक बहुत बड़ा सरदर्द भी, क्योंकि इसमें सिर्फ सेक्शंस पे ही ध्यान नहीं देना होता बल्कि ऑर्डर्स और रूल्स पे भी ध्यान देना पड़ता है, जो कि हमारी मुश्किलों को और ज़्यादा बढ़ा देते हैं। और बात यहीं पे ख़त्म नहीं होती, इसके अलावा कुछ ऐसे वर्ड्स, कुछ ऐसे कंसेप्ट्स भी हैं CPC के अंडर जो हमारी अंडरस्टैंडिंग को मुश्किल करने में कोई कमी नहीं छोड़ते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं विश्ववर्धन, आप देख रहे हैं फिनोलॉजी लीगल और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे ही कुछ वर्ड्स के बारे में जो कि आपको कंफ्यूजिंग लग सकते हैं। और आज हम जो वर्ड्स की बात करने वाले हैं वो है Order, Decree और Judgement की। हम जानेंगे कि इन तीनों वर्ड्स के डिफरेंसेस क्या है। बट बिफोर we start, मैं एक अनाउंसमेंट करना चाहता हूं कि हमने CPC पे एक बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स प्रिपेयर किया है आपके लिए, जहां पे हमने इसके सारे ही सेक्शंस, ऑर्डर्स और रूल्स को सिंपल लैंग्वेज में एक्सप्लेन किया है, जो कि आपकी अंडरस्टैंडिंग सिविल लॉज की को और ज़्यादा बढ़ा देंगे। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप learn dot finology dot in पर जाकर इस कोर्स को ज़रूर चेकआउट करें। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि Judgement, Decree और Order होता क्या है, उसके बाद हम जानेंगे कि इसका डिफरेंस क्या है। तो इसके लिए हम एक लेते हैं बहुत ही सिंपल सा एग्जाम्पल। तो इसके लिए आप अपने माइंड को ले जाइए फ्लैशबैक में और याद करिए कि आप एक क्लासरूम में हैं जहाँ पे एग्जाम्स चल रहे हैं और सामने एक टीचर है। तो एग्जाम शुरू होने के पहले टीचर कहती है कि कोई भी बच्चा चीटिंग नहीं करेगा। अब हम इस इंस्ट्रक्शन को मानते थे या नहीं मानते थे ये अलग बात है, पर यहाँ पे जो टीचर ने कहा वो एक Order था, क्योंकि वो एग्जाम के प्रोसेस को अच्छी तरीके से रेगुलेट करने के लिए था। इसके बाद जो अगला बॉम्ब हम पे ड्रॉप होता था वो था हमारी आंसर शीट्स का आना, जहां पे हमने सारे ही इश्यूज यानी कि जो भी questions थे उसको आंसर किया था उसके रीजंस के साथ। तो ये हो गया एक Judgement। अब इस Judgement यानी आपकी आंसर शीट के बेसिस पे आती थी हमारी मार्कशीट, जिसमें यह फैसला होता था कि हम अगली क्लास में प्रमोट होंगे या फिर एक साल और उसी क्लास में बैठकर जूनियर्स का मार्गदर्शन करेंगे। तो इसे हम कहेंगे हमारी Decree, जिसमें फैसला होता था हमारी राइट्स के बारे में। I hope कि अब आपको एक जनरल अंडरस्टैंडिंग आ गई होगी कि Order, Decree और Judgement होता क्या है। तो Order वो है जो एक कोर्ट पास करता है किसी भी प्रोसीडिंग को रेगुलेट करने के लिए। वहीं पर जो Judgement होता है वहां पर कोर्ट जितने भी इश्यूज हैं उसको आंसर करता है रीजंस के साथ। और एक जो Decree है वहां पर पार्टीज के अधिकार का डिस्क्रिप्शन होता है। तो देखिए, ये तो हो गई एक सिंपलिस्टिक अप्रोच इनके डिफरेंसेस के बारे में, पर अब हम ध्यान देंगे थोड़े असेंशियल्स के बारे में। देखिए, असेंशियल्स वो है जो एक Order को Order, एक Decree को Decree और एक Judgement को Judgement बनाते हैं, और ये दिए हुए हैं CPC के अंडर में। तो ये थोड़ा सा टेक्निकल होने वाला है, इसलिए मैं चाहूँगा आपसे कि इस पर आप ध्यान देकर सुनें।
तो असेंशियल समझने के लिए जो सबसे पहला वर्ड हम यहाँ पर ले रहे हैं वो है Judgement. तो देखिए, Judgement की जो डेफिनेशन है वो आपको सेक्शन 2 सबसेक्शन 9 ऑफ CPC में मिल जाती है। साथ ही Order 20 जो है वहां पे प्रोविजन दिए हुए हैं Judgement के रिगार्डिंग, और वहीं पे आपको असेंशियल्स भी मिल जाएंगे। तो जो पहला असेंशियल है वो कहता है कि एक Judgement में होनी चाहिए स्टेटमेंट ऑफ फैक्ट, यानी कि जो पूरी कहानी हुई है उसे ब्रीफ में एक Judgement में मेंशन किया जाना चाहिए। दूसरा असेंशियल है पॉइंट ऑफ डिटर्मिनेशन, यानी ऐसे सवाल जो कि कोर्ट को डिसाइड करने हैं उस पर्टिकुलर केस में, वो उस Judgement में होने चाहिए। तीसरा पॉइंट है कि जो डिसीजन कोर्ट ने दिया है, जो भी सवाल खड़े हुए हैं उस पे कोर्ट का क्या डिसीजन है वो मेंशन होना चाहिए। चौथा असेंशियल कहता है कि रीजन होना चाहिए, यानी कि जो भी फैसला कोर्ट ने दिया है वो क्यों दिया है, किस बेसिस पे दिया है, वो रीजन उस Judgement में होना चाहिए। अब इसके बाद जो सेकंड वर्ड आ जाता है वो है Decree. तो देखिए, Decree की जो डेफिनेशन है वो CPC के सेक्शन 2 सब सेक्शन 2 में दी हुई है। साथ ही Order 20 में ही Decree के बारे में भी प्रोविजंस दिए हुए हैं। तो जो पहला असेंशियल है एक Decree का वो है एडजुडिकेशन। तो एडजुडिकेशन का मतलब होता है कि वो केस जो कि जजेस द्वारा डिसाइड किया जा रहा हो या जो कोर्ट द्वारा डिसाइड किया जा रहा हो, वो हो गया एडजुडिकेशन। दूसरा पॉइंट है सूट, यानी कि वो एक सिविल केस होना चाहिए और एक सिविल केस को ही हम सूट बोलते हैं। तो एक Decree जो है वो सूट में ही पास होती है, यानी सिविल केस में पास होती है। तीसरा पॉइंट है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो है राइट्स ऑफ द पार्टीज, यानी कि एक Decree जो है वो हमेशा राइट्स ऑफ द पार्टी यानी पार्टीज के हक को डिस्क्राइब करती है। तो ये हो गया थर्ड पॉइंट। चौथा पॉइंट जो है वो कहता है कंक्लूसिव डिटर्मिनेशन, यानी कि जो भी राइट्स डिसाइड हुए हैं वो कंक्लूसिव डिटरमाइन है, यानी कि एकदम दूध का दूध और पानी का पानी हो चुका है और उसमें डाउट की कोई गुंजाइश नहीं है, कोर्ट ने इस तरीके से उस राइट को डिसाइड कर दिया है। पांचवा पॉइंट है वो है फॉर्मल एक्सप्रेशन, यानी कि वो राइटिंग में होना चाहिए। तो एक Decree जो है वो हमेशा राइटिंग में होनी चाहिए जैसा Judgement होता है। तो I hope कि Judgement और Decree का डिफरेंस तो आपको समझ आ गया होगा। तो अब आते हैं ऑर्डर्स के एसेंशियल पे। तो देखिए, Order की जो डेफिनेशन है वो तो आपको मिल जाएगी सेक्शन 2 सबसेक्शन 14 के अंडर CPC के। और जो पहला इसका असेंशियल है वो कहता है कि प्रोनाउंसमेंट ऑफ सिविल कोर्ट, यानी कि जो Order है वो सिविल कोर्ट द्वारा प्रोनाउंस किया गया हो, सिविल कोर्ट द्वारा दिया गया हो। इसका एक मतलब और ये भी होता है कि अब जब सिविल कोर्ट प्रोनाउंस कर रहा है तो सिविल केस में करेगा, और सिविल केस को हम कहते हैं सूट, यानी कि सूट जो है वो Decree का भी एसेंशियल है, साथ में Order का भी एसेंशियल है। तो यहाँ पे जो सेकंड पॉइंट आता है Order का, वो कहता है कि should not be a Decree. तो अब जब सूट है उसमें Order भी पास हो रहा है, उसमें Decree भी पास हो रहा है, तो इसमें डिफरेंस क्या हुआ? तो देखिए, डिफरेंस एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हमने Decree में देखा था, वो ये था कि Decree जो है वो राइट्स ऑफ द पार्टी को डिटरमाइन करती है, यानी पार्टी के हक के बारे में बात करती है। वहीं पे जब हम Order की बात करते हैं तो ये किसी भी पार्टी के राइट्स को डिटरमाइन नहीं करती है।
तो ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है बिटवीन Order और Decree. और जो लास्ट एसेंशियल है Order का, वो कहता है should be a formal expression, यानी वो राइटिंग में होनी चाहिए। तो ये हो गया एसेंशियल्स Order का। तो I hope कि आपको डिफरेंस क्लियर हो गया होगा Decree और Order में भी और Order और Judgement में भी। तो चलिए Order को थोड़ा सा और क्लैरिटी देने के लिए एक सिंपल सा एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए आज मुझे किसी केस में कोर्ट के सामने प्रेजेंट होना था, लेकिन मैं नहीं गया। तो अब यहाँ पे जो कोर्ट है वो मेरे अगेंस्ट Order पास कर सकता है। वो कहेगा कि क्योंकि आज विश्ववर्धन नहीं आए हैं इसलिए हम अगली डेट देते हैं, लेकिन जब अगली बार वो पेश होंगे तो उनको हजार रुपये फाइन पे करना पड़ेगा एज कॉस्ट। तो यहाँ पे देखिए किसी भी पार्टी की राइट्स डिटरमाइन नहीं हो रही है, ना मेरी ना प्लेंटिफ की जिसने मेरे अगेंस्ट केस फाइल किया है। पर ये एक वार्निंग है मेरे लिए कि देखो विश्ववर्धन, तुम्हारी वजह से कोर्ट की प्रोसीडिंग ठीक से नहीं चल रही है, इसलिए अगली जो हियरिंग डेट है उसमें पेश हो जाना हजार रुपये फाइन के साथ। तो ये हुई मेरे लिए एक वार्निंग जो की था कोर्ट का एक Order. अब एट लास्ट हम लेते हैं और एक एग्जाम्पल जिसके थ्रू आपको ये पूरा क्लियर हो जाएगा कि Order, Decree और Judgement होता क्या है। और ये एग्जाम्पल है अयोध्या वर्डिक्ट का। तो देखिए अयोध्या वाले केस में जब ट्रायल कोर्ट ने आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को ये कहा था कि आप साइट पे जाइए, वहां पे एक्सकवेट करिए यानी खुदाई करिए और इन्वेस्टिगेट करिए, तो ये था एक Order. तो क्या यहाँ पे दोनों में से किसी भी पार्टी के राइट्स डिसाइड हुए थे? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। और क्योंकि यहाँ पे पार्टीज के राइट डिसाइड नहीं हुए थे इसलिए ये एक Decree नहीं महज एक Order है। अब जो ट्रायल कोर्ट है उसने बहुत सारे एविडेंसेस को स्टडी किया, उन्हें एनालाइज किया और उसके बेसिस पे उन्होंने अपना फैसला सुनाया, और इसी फैसले को हम कहते हैं Judgement. तो अब क्या आपको पता है कि अयोध्या वर्डिक्ट का जो Judgement था वो कितने पेजेस का था? तो ये था 1045 पेज का। जी हाँ, 1045 पेजेस का Judgement था। अब आप खुद सोच के देखिए, एक पार्टी है जिसे जानना है कि उसे कौन से अधिकार मिले हैं या उसकी राइट्स क्या हैं, क्या उसे वो पूरा 1045 पेज का Judgement पढ़ना होगा? तो नहीं, बिल्कुल नहीं। इसी के बाद आता है अगला डॉक्यूमेंट जो ठीक हमारी मार्कशीट की तरह ही होता है, जिसे हम कहते हैं Decree, जिसमें सिर्फ इतना दिया हुआ होता है कि किस पार्टी को उस केस में कौन सी राइट्स डिसाइड हुई हैं। तो I hope कि आपको इस वीडियो से आपकी कंसेप्ट में क्लैरिटी मिली होगी, और ऐसे ही सिंपलिस्टिक वे में हमने हमारे CPC के कोर्स में भी सारे कंसेप्ट्स को बहुत ईजी लैंग्वेज में समझा है। तो मैं आपसे एक बार फिर रिक्वेस्ट करूंगा कि आप learn dot finology dot in पर जाके हमारे इस कोर्स को ज़रूर चेकआउट करें, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को भी लाइक करें। और साथ ही आप हमें फॉलो कर सकते हैं Instagram पे एट फिनोलॉजी लीगल।